Hello everyone, this is Habib, अबाँ ए टिटोरियल आम रहा दिगो कि बाँ अस्तेमल फाल अर्मध्दे css अप्लाइ कुरता होई, so let's begin एटा होच्छा अमा css3 blank folder, अबाँ अर्मध्द आमी तुटा फाल तोरी कुरबो, एक्टा होच्छा index.html, एक्टा होच्छा style.css एबाँ style.css तोरी कुरबो पर, आमी index.html अर्मध्द style.css लिंक कुर जीबो, एबाँ तार पर style apply कुर बाँ, एक्टा होच्छा राइट क्लिक कुर बेन, एक्टा होच्छा तेके new text, तार पर extension शोच्छा चेंज कुर दीबेन, index.html, एबाँ confirmation चाहिबे, अपनी दीबेन yes, एक्टा होच्छा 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 एक्टा होच तो फास्ट आम्रा तक भूख चे इनलाइन सी एसेश, कोने एक्टा डिव जुद आमी नहीं, एबांग डिवर मुद्ध आमी जुद लेखी हाई, I am Habib, एटा जुद आमी लेखी, आ एखने मुद्ध आमी जुद आखने स्टाइल, एबाभी लेखी, स्टाइल लेखार पर ए ताहले आमरा देख्ते पाद छे एखने बैक्राउंड कालो, एबांग बाइड डिफोल्ट लाखागुलो जहेतु कालो, शे जुद लाखागुलो दाहा जाच्छेने, स्टाइल अपलाई कोटते बरी, स्टाइल अपलाई कोरा जुद आमाका फरस्ट इटा सेबारेट कोट इटा होच्छे इनलेन CSS, एबां इनलेन CSSर पर आमरा देटी इन्टरनल कोटनो CSS इउस कोरते तो, शेकेतर आमरा एटा डिलेट कोरेदे और पर आमादर के क्लास डिलेट कोरते होबे, एबांग एखने आरेक्टर नीत बारी, किन्दब आमरा सेम टर्मोध्य अपलाई कोरते जास्ट एखने लिगे दीत होबे, क्लास एबांग एबांग क्लासे नाम जे इन्टरनल CSS, किन्द बाज्य कोन एक्टा कीशो आपनी दीते बारें, थार जान एक्टा टैग उस कोटते होबे, शेटा होच्छे स्टाइल, एबांग शेटा हेडर मोध्य उसकोर बेन बश्य, जोदी इन्लाइन ना होशे, कित्रे अमनाग एकाने हेडर मोध्य उसकोटतो होबे, तो हेडर मोध्य आपनी लिग बेन प्रत में क्लासे नाम लिगतो होबे, इन्टरनल CSS, एटा जे कुनों दराने नाम होईतो परे, एटर मोध्य सेगेंड ब्रेकेट दीए, किन्दबा केल ब्रेशेज दीए, आपनी एकाने मास्काने फाका कोरे, किन्दबा फाकान आकोलो कास्क पुरपे, एटेक्टे स्टेंडर्ट नियो मारके, तो मास्काने ने मन्द आपनी जुदी लेखी, जे कुनों केसो तावले कास्क कोरवे, फर्स्ट आम राद देखी, जे स्टाइल उ वाइट, ओके, एक्षा तामी दुटा कालार एट कोल्लाम, एक्ट होचे बैक्डराण काला, एक्ट होचे एमने टेक्स्ट कालार जेटा, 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 देखी, कास कोरे किना, रिफ्रेश, आहोंकी न्थू कास कोट छे, एटा चा रेक्टा नियों, जेवेब अपनी, CSS एट कोरते पारें, एबगँ, थार्ड जेटा नियों, शेटा होचे, अपनी, externally कोनो, CSS फाइल, एड कोरें, शेटा जन की कोटते होँए, शेटा, जोन एक्टा टाग उसकोरते होँए, जेटा, नाम होचे, लिंक, एबगँ, लिंक केर मोचे, एक्टा, relation, जीदी तो हभए, स्टाइल शीट यह पर आपना की लिखते हो अभे href यह बों रेफेरेंस लिख बेन होच्छे कुन आक्टा फाइल शेटा होच्छा हमादेर style.css ने जिती पास सीस्टेम भूस्ते ना परें यहां जुदे आमें एखेने एशे रिफ्रेश्च कुरें त्याले गुंद आवारो डिजेन उठेक गिये थे आमें एखेने एशे आमार एखेने फोल्डर मोद जे style.css टासे शेट आमें ओपन कुरबो ओपन कुरार पर एखेने आमें लेकबो internal css इंटर्नेल css एटे लेकबो कास कुरबे जहीत आमें एक्स्टर्नेल रिफ्रेश कुर्टे से शेजन आमें चेंज कुरे देई external css आमें एखेने लेकबो external css एके आमें बंद आमें color दिबो छे background color background color दिबो green एबों शुदु color दिलाम red एबों शुदु color दिलाम red एबों शेफ कोरर पर आमें चेंज देखेने आशी एकेन आशर पर रिफ्रेश कुरले एटा किन्तु कास कुट्छे ओके सो इवाबे किन्त आमरा html file आड़ कुरते बारी फर्स्ट आमरा inline आड़ कुरते परभो आर जुदु आमरा चाही internal css आड़ कुरते शेखेत्रो परभो बंग एखेनेर मोद आमरा एकादीक css file आड़ कुरते परभो सो css अरेक्टा बेसिक नियो माँचे शेटा होच्छे आपनी chrome आन जातो गुलोई css file आड़ कुरें नेगेना नीचे देटा थाकबे shader priority बेशी जा मोनेखन जुदु थाके style.css आर आपनी होईतो आरेक्टा फाल तोरी कुरें style2.css शेक अंदर मोद आपनी external css जेटा आजशे एकने कमा class शेटेक आपनी overwrite कुरें पर एक्जेंपल आपनी जु देखने style.css आर मोद जो लेखन background color green आपने जुदि index.html फाइलर मोद जे style2.css जटेटा आट कुरें शेटार मोद जो आपनी लिखेन background color green ना दिए background color आमीदी बहुत छे yellow शो केत्रे green टो जो येलो होई जबे कारण नीचे data थाके सेटरपायों पर सब चेवेशिः पाये. आजके रहे टीटोयल ला अम नगे चेटोयले ला शेटम CSS कीवाब आड कुरता है और कीवाब अप्लाइ कुरता है आजके टीटोयले ला जेने अता डटो कहीं नेक्स्ट टीटोयल ला आमाद राजी पर पातिकुल असे शेख गुलशांपर के जाना शुरू कर भो. So, thank you very much for watching this video. Don't forget to subscribe and I will see you in the next one.